दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको पेटीएम का फास्टैग आप किस प्रकार से क्लोज कर सकते हो, अगर आपने किसी को गाड़ी बेची है तो आपको उसको क्लोज करना पड़ेगा, तो इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सबसे पहले आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको यहाँ पे बहुत सारे टोल फ्री नंबर मिल जाएंगे, लेकिन वो क्लोज नहीं करते हैं। इसलिए दोस्तों आपको करना ये होगा कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पे दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है। अब लिंक पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो लिंक है ना कुछ इस प्रकार से होगी, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ओके, यहाँ पे लिंक पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करना है, आपका क्रोम ब्राउजर खुल जाएगा और क्रोम ब्राउजर से दोस्तों आपका पेटीएम ऐप खुल जाएगा। आपको पेटीएम ऐप में लॉगिन कर लेना है। जैसे आप पेटीएम ऐप में लॉगिन करोगे ना दोस्तों, कुछ इस प्रकार से इसका यूजर इंटरफेस आपको मिलने वाला है। आपको सबसे पहले जो भी आपका फास्टैग है ना, जितने भी चल रहे हैं उनका नंबर यहाँ पे दिखाई देगा, उस पर आपको टैप कर लेना है। अब यहाँ पे आपका फास्टैग जो है वो क्यों आपको बंद करना है, तो I am saying my vehicle इस प्रकार से, या फिर जो भी आपका ऑप्शन है ना उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक कर लेना है। आपका जो रिफंड है ढाई सौ रुपये, वो भी आपको यहाँ पे आपको वापस मिलने वाला है, तो आप क्लोज फास्टैग पे क्लिक कर लीजिए। अब क्लोज फास्टैग पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मैसेज भी मिलेंगे, ताकि यहाँ पे ये जो आपका फास्टैग है ना वो यहाँ पे डिसेबल हो चुका है। ओके, यहाँ पे देखिए क्लोजर इनिशिएटेड इस प्रकार से, और ये तीन या चार दिनों में ये बंद हो जाएगा। और आपका फास्टैग के जो भी आपका अमाउंट है कि जो आपको यहाँ पे आपको दिया गया है, मतलब आपने वहाँ पे एडवांस में पे किया है, वो दोस्तों आपको रिफंड मिल जाएगा आपके पेटीएम वॉलेट में। तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पे क्लिक कीजिए, आप अपने फास्टैग सॉरी पेटीएम ऐप में लॉगिन कर लीजिए और जो भी चल रहा हुआ, जो भी जितना भी आपके अकाउंट है ना उसमें से कौन से को क्लोज करना है उसको आप टैप कीजिए और आपको रीज़न देना है। रीज़न देने के बाद आपका फास्टैग दोस्तों यहाँ पे कैंसिल होने वाला है। तो इस प्रकार से आप अपने फास्टैग को, पेटीएम के फास्टैग को क्लोज कर सकते हो। दोस्तों इस प्रकार के और टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए, व्हाट्सएप के ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।